ये Mutual Fund देगा सबसे ज्यादा रिटर्न। आज हम एक ऐसे ही Mutual Fund के बारे में बात करने वाले हैं। Mutual Fund में सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होता है कि Mutual Fund में जैसे ही हम सर्च करते हैं ना ऐप में Mutual Fund में हमारे को Invest करना है, इतने टाइप के Mutual Fund आ जाते हैं, कंफ्यूज होकर के हम छोड़ देते हैं। अरे हमारे को एक करोड़ रुपए तो चाहिए, लेकिन Mutual Fund समझ ही नहीं आ रहा किस तरह में करें। अब Mutual Fund स्मॉल कैप में करें, मिड कैप आ जाता है, डायरेक्ट फंड आ जाता है, लार्ज कैप आ जाता है, ग्रोथ प्लान आ जाता है, डेप्ट फंड आ जाता है, इक्विटी फंड आ जाता है, टैक्स सेविंग फंड आ जाता है। किस तरह के फंड में पैसा लगाएं, आदमी कंफ्यूज होकर कहता है कि छोड़ो यार, हटाओ अपना एफ डी एफ डी ठीक है, गोल्ड में लगा लेंगे ठीक है। क्योंकि mutual fund long term investment है, कोई दो चार दिनों के लिए तो कर नहीं रहे, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, चालीस साल के लिए लोग कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि एक ऐसा ट्रस्टेबल फंड होना चाहिए भैया, एक ऐसा फंड जिसके बारे में हमारे को पूरी जानकारी हो, जिस पे मैं दस साल, बीस साल, पचास पचास साल तक पैसा डालता रहूं, है ना। कहीं भी ऐसे तो पैसा लगा नहीं सकते, तो पूरी जानकारी होनी जरूरी है। तो आज कोशिश करता हूं आपको पूरी जानकारी मैं दूं। देखो समझाता हूं, ध्यान से समझिएगा मेरी बात। आ, आज जो Mutual Fund मैं आपको बताने वाला हूं ना, वैसे तो वैरायटी ऑफ Mutual Fund है, जैसे मैंने कितने सारों के नाम ले लिए, बट हमारा मतलब किस चीज से है? हमारा मतलब इस चीज से है कि हमारे को भैया लोएस्ट रिस्क चाहिए और हाईएस्ट रिटर्न चाहिए। मतलब तो इससे है ना। बाकी ए बी सी डी फलाना ढिकाना ढुमकाना इतने सारे Mutual Fund है, अपनों अपने को उससे क्या लेना देना। दुनिया में पांच हजार टाइप के Mutual Fund हो, अपने को क्या लेना देना। अपने को सिर्फ इससे मतलब है कि रिस्क कम से कम हो और रिटर्न ज्यादा से ज्यादा हो। यही तो है मेन मुद्दा, तो यही है ना, इससे आप बाहर अपने को मतलब नहीं है। तो आज इसी से रिलेटेड, इसी मुद्दे को सॉल्व करते हुए हम आज बात करते हैं, ठीक है। तो देखो आ, मैं दो टाइप के Mutual Fund की बात, बारे में बात करता हूं, फिर दोनों को मिला करके एक नया फंड बनाएंगे, बनाएंगे क्या ऑलरेडी बना हुआ है। फिर हम चूज करेंगे कि उस फंड को हम क्यों ले रहे हैं, कैसे ले रहे हैं, कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, वो सब बारे में बात करता हूं। देखो दो एक Mutual Fund, सॉरी दो एक मेजर फंड होता है। एक होता है डेप्ट फंड। डेप्ट फंड सुना भी होगा आपने, अगर नहीं जानते तो बता देता हूं। डेप्ट फंड क्या होता है, ये भी एक तरह का Mutual Fund है। आप डेप्ट फंड सर्च करोगे, बतेरे एक लाइन से Mutual Fund आ जाएंगे। डेप्ट फंड में पैसा डाल सकते हो। डेप्ट फंड होता क्या है पहले ये समझो, क्यों होता है अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, क्यों समझा रहा हूं ये भी बताऊंगा। डेप्ट फंड एक तरह का आप समझ लो एफडी जैसा, एफडी से बेहतर है। एफडी आपको अगर छह परसेंट सात परसेंट का रिटर्न देती है तो डेप्ट फंड आपको आठ परसेंट दे देगी, नौ परसेंट दे देगी या दस परसेंट दे देगी। डेप्ट होता क्या है? डेप्ट, डेप्ट का मतलब क्या होता है? डीईबीटी, डेप्ट का मतलब कर्जा। अब कर्जा का मतलब हम किसी को कर्जा दे रहे हैं क्या? हाँ, हम किसी को कर्जा दे रहे हैं, ले नहीं रहे, हम किसी को कर्जा दे रहे हैं। एक ऐसा फंड जिस फंड में, जिस फंड को बनाया ही गया है कर्जे के लिए, है ना। हमने उस फंड में पैसा डाल दिया, मतलब हमने किसी को कर्जा दे दिया। किसको कर्जा दे दिया भैया? जैसे डेप्ट फंड हम कहते हैं किसी गवर्नमेंट बॉन्ड को, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को, किसी कंपनी ने बॉन्ड बना रखे हैं। अब जैसे हम कहते हैं गवर्नमेंट बॉन्ड, इसका क्या मतलब है?
मान लो सरकार की कोई कंपनी है, सरकार की कोई आ, कोई एरिया है सरकार का। अब सरकार अगर बैंक से लोन लेती है तो लोन मिलेगा बारह परसेंट पे, पंद्रह परसेंट पे, तेरह परसेंट पे, या फिर कोई कंपनी है जो लोन लेगी कंपनी से बारह परसेंट पंद्रह परसेंट पर लोन मिलेगा। अब वो कंपनी कहती है बारह पंद्रह परसेंट में हम लोन लेंगे, इससे अच्छा हम पब्लिक से पैसा ले लेते हैं भैया। अब पब्लिक से कैसे पैसा लेगी? आपके घर का एड्रेस तो उसको मालूम है नहीं, आप डायरेक्ट आए आपके घर पे टिंग टोंग करे और भैया पैसा दो हमको, <laughs> ऐसे तो होगा नहीं। तो क्या करा उन्होंने, एक बॉन्ड बना दिया। फंड है, उस फंड को हमने बॉन्ड नाम दे दिया। मतलब आपको को कंपनी ये कह रही है कि भैया हमको, हमारे को आप पैसा दो, बदले में ये पेपर हमसे हमसे आप ले लो। पेपर का आएगा, उस पेपर में ये लिखा रहेगा कि बैंक आपको एफडी के फॉर्म में सात परसेंट दे रहा है, हम आठ परसेंट देंगे, नौ परसेंट देंगे। इसका मतलब पहले से डील तय हो जाता है कितने परसेंट आपको मिलना है। Mutual Fund में ये डील कभी तय नहीं होता। Mutual Fund मार्केट के बेसिस पे होता है। मार्केट ऊपर तो आपको Mutual Fund अच्छा रिटर्न दे रहा है, मार्केट नीचे तो रिटर्न कम कर दिया उसने, या पूरा डाउन चला गया फिर माइनस में भी चला जाता है। ये होता है Mutual Fund में। लेकिन वहां पे डील पहले से तय है कि आठ परसेंट देंगे, नौ परसेंट देंगे, दस परसेंट देंगे, पहले से तय हो चुका है। ठीक है, तो रिस्क लोएस्ट हो गया। जब डील पहले से तय है तो रिस्क लोएस्ट हो गया ना। एफडी में हम नहीं जा रहे क्योंकि एफडी से ज्यादा अच्छा हमारे को रिटर्न मिल रहा है। अच्छा, कंपनी को क्या फायदा हुआ? कंपनी को यह फायदा हुआ, कंपनी अगर बैंक के पास जाती है तो उसको बारह परसेंट इंटरेस्ट भरना पड़ता, आपको कितना दे रही है, नौ परसेंट दस परसेंट, तो बैंक से कम पड़ गया ना कंपनी को, और कंपनी को पैसा भी मिल गया। तो ऐसे ही वो जो बॉन्ड बना रखा है, बॉन्ड नाम से जो फंड बना रखा है, उसमें हजारों करोड़ों लोग पैसा लगाए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, वो सारा उस कंपनी के पास जा रहा है। ठीक है, ये होता है बॉन्ड वाला फंड। इसी बॉन्ड वाले फंड को कहते हैं डेप्ट फंड, कर्जा वाला फंड। मतलब जिसको कर्जा चाहिए उसने एक फंड बना रखा, हमने उस फंड में पैसा डाल दिया, उसको कर्जा मिल गया, और उस कर्जे के बदले सर्टेन परसेंटेज नौ परसेंट दस परसेंट फिक्स होगा, वो हमारे को मिल जाता है। डेप्ट फंड इसको कहते हैं। तो डेप्ट फंड में हम अगर Invest कर रहे हैं तो हमारे को क्या मिल रहा है? एक तो रिस्क लोएस्ट, सबसे लोएस्ट या फिर ना के बराबर कहें, क्योंकि अपने को रिटर्न ऑफ परसेंटेज फिक्स हो गया। दूसरी बात क्या, रिस्क जब भी लो है तो अपने को ज्यादा रिटर्न नहीं मिल रहा। याद रखो, दुनिया में जहां भी आपको जहां भी हाई रिटर्न मिल रहा है वहां रिस्क भी हाई होगा, और जहां पर रिस्क कम मिल रहा है वहां पर रिटर्न भी कम होगा। तो डेप्ट फंड हमारे को लो रिस्क लो रिटर्न, ठीक, लेकिन एफडी एफडी से तो फिर भी बहुत बढ़िया है, ठीक। एफडी एफडी एंडोमेंट पॉलिसी उन सबसे फिर भी बहुत बढ़िया है, पीपीएफ से फिर भी बहुत बढ़िया है, ठीक। दूसरी चीज, दूसरा फंड होता है भैया इक्विटी फंड। ऐसे ही आप Mutual Fund सर्च करोगे आपको बहुत सारे इक्विटी फंड भी आ जाएंगे, इक्विटी फंड सर्च करोगे इक्विटी फंड भी मिल जाएंगे। इक्विटी फंड क्या होता है?
ये वो फंड होता है जो पब्लिक से पैसा लेकर के शेयर मार्केट में डालती है, किसी पर्टिकुलर शेयर में लगाती है। रिलायंस का शेयर ले लिया, एचडीएफसी का शेयर ले लिया, टाटा का शेयर ले लिया, इसका और शेयर ले लिया। आपसे तो इन्होंने पैसा लिया, लेकिन आप तो एक्सपर्ट हो नहीं, आप शेयर मार्केट के खिलाड़ी हो नहीं, कौन सा शेयर कब कैसा परफॉर्म करेगा आपको पता है नहीं, तो आपने उस फंड में पैसा डाल दिया, इक्विटी फंड में, और वो पीछे जो कंपनी है जिसने आपसे पैसा लिया वो किसी ना किसी शेयर में पैसा डालेगी based on their detail analysis, detail calculation, क्योंकि वो लोग एक्सपर्ट होते हैं भैया, मार्केट के धुरंधर होते हैं, हा? तो उधर डालते हैं। लेकिन इक्विटी फंड में एक बुरा ये है, बुराई ये है, रिस्क तो इसमें, सॉरी, रिटर्न तो इसमें ज्यादा मिलता है, लेकिन रिस्क भी ज्यादा होता है। अब उन्होंने 10 कंपनी का मान लो बकेट बनाया, वो 10 कंपनी ने आपको अच्छा परफॉर्म करके दिया। कहते हैं लॉन्ग टर्म में, कहते क्या है, ये तो डेटा है, आप खुद भी देख सकते हो, लॉन्ग टर्म में 13 से 15% का रिटर्न मिल जाता है शेयर मार्केट में, है ना। तो लेकिन इसकी कोई गारंटी तो है नहीं। ये भी हो सकता है कि आपको जब पैसा चाहिए 12वें साल में, 15वें साल में, तब मार्केट डाउन हो, तब आपका पैसा जो मान लो 5 लाख रुपए है टोटल फंड, टोटल फंड आपका जमा, वो 5 लाख 4 लाख रुपए हो गया। तो आपको जब पैसे की जरूरत है उस वक्त तो लॉस में निकाल रहे हो ना भैया, फिर आपको छोड़ना पड़ेगा और लंबे समय के लिए। तो इक्विटी फंड में पैसा डालने का अच्छा बात यह है कि रिटर्न ज्यादा है, बुरा यह है कि रिस्क भी ज्यादा है। रिटर्न ज्यादा मिल सकता है और रिटर्न कम भी मिल सकता है, और रिटर्न बहुत माइनस में होकर भी मिल सकता है क्योंकि रिस्क ज्यादा है। ठीक, दो फंड हमने कंपेयर करे, कैसा हो इन दोनों का कॉम्बिनेशन अपने को मिल जाए तो, मतलब इक्विटी फंड का हायर रिटर्न और डेप्ट फंड का लोअर रिस्क, इन दोनों का कॉम्बिनेशन अपने को मिल जाए तो मजा ही आ जाए ना। इससे बेस्ट क्या होगा, इससे बेस्ट क्या होगा। ऐसे फंड, ऐसे फंड भी बने हुए हैं, ऐसे फंड को कहते हैं हाइब्रिड फंड, मतलब दोनों की अच्छी वाली चीज ले ली। अच्छा, हाइब्रिड फंड में भी कई टाइप के हाइब्रिड फंड होते हैं। एक हाइब्रिड फंड का भी नाम मैं आपको बताऊंगा, स्क्रीन शो करके दिखाऊंगा। एक हाइब्रिड फंड, एक ऐसा हाइब्रिड फंड जो कि डायनेमिक हो। डायनेमिक कहने का मतलब, अच्छा, एक तो हाइब्रिड फंड ऐसा है कि हमने पहले से कंपनी ने डिसाइड कर रखा है कि 25% हम डेप्थ में डालेंगे, डेप्थ फंड पे, 75% हम इक्विटी फंड में डालेंगे, ये पहले से डिसाइडेड है। लेकिन एक डायनेमिक हाइब्रिड फंड हो, डायनेमिक हाइब्रिड फंड मतलब अभी डिसाइड किया कि हमने 25 इक्विटी में डालेंगे, 75 उसमें डालेंगे, लेकिन मार्केट सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने को लग रहा है भैया मार्केट इक्विटी वाला ज्यादा अपना खराब जा सकता है, रिटर्न कम देगा, तो हमने ज्यादा पैसा 30% कर दिया डेप्थ में, या 35% हमने कर दिया डेप्थ में। अच्छा, हम लोगों को, हमको लगेगा अच्छा मार्केट अपने को ज्यादा रिटर्न यहां से मिल सकता है, तो हमने क्या करा, 85% उठा करके डाल दिया उधर, 15 ही परसेंट छोड़ा डेप्थ में। डायनेमिक एलोकेशन इसको कहते हैं, ठीक है। तो एक ऐसा हाइब्रिड फंड अपने को मिल जाए और उस हाइब्रिड फंड में डायनेमिक एलोकेशन अपने को मिल जाए, फिर बहुत बढ़िया, ठीक है। तो हाइब्रिड फंड किसको मैं कह रहा हूं, बहुत गर्म पानी है, गर्म पानी पियोगे तो जीभ जल जाएगा। सोल्यूशन क्या है, उसमें थोड़ा सा ठंडा पानी मिल दो, मिला दो, बैलेंस हो गया। तो उसी तरीके से इक्विटी फंड भैया थोड़ा, सॉरी, डेप्ट फंड जो है अपने को रिटर्न कम दे रहा है, इक्विटी फंड अपने को रिटर्न ज्यादा दे रहा है, लेकिन रिटर्न देना ज्यादा देने के साथ साथ वो रिस्क भी है उसमें, और डेप्ट फंड अपने को रिटर्न कम दे रहा है लेकिन उसमें अश्योरिटी है। ठीक, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। अब कौन सा फंड है, कैसे Invest करना है, मैं सीधा आपको स्क्रीन पर ले आता हूं। देखो मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन जरा आपके साथ शेयर करता हूं। अ, ह, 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 ह। ये लो, मोबाइल की स्क्रीन मैंने शेयर करी। अब आ गया आपके सामने स्क्रीन। ये स्क्रीन मैंने खोल रखा है Angel One. Angel One थोड़ा मुझे अच्छा लगता है, काफ़ी इजी इंटरफेस है इसका और सबको समझ में आ जाता है इसमें बड़े आसानी से। और आपको भी Angel One Download करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, केवाईसी करने में आपको दो दिन लगेगा, तो उसके बाद ये सारी चीज़ें आप भी कर सकते हो, Invest आप भी कर सकते हो। उसका Download करने का ऑथेंटिक लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कई सारे फर्जी लिंक भी होते हैं, इधर उधर Download मत कर लेना। ऑथेंटिक लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से Download कर लीजिए और फिर ये चीज़ आप भी कर सकते हैं जो भी हम करने वाले हैं। यहां पर हम जाएंगे Mutual Fund वाले सेक्शन में। ये देखो, ये है Mutual Fund वाला सेक्शन। हम पहुंचते हैं इसमें। Mutual Fund वाला सेक्शन जैसे ही हम जाते हैं, हमारे को यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन है। अच्छा देखो, मैंने सर्च भी कर रखा था, तो एडवांस्ड ग्रोथ डायरेक्ट प्लान मैं इसमें क्लिक कर देता हूं। देखो ये क्या है, यहां पर कुछ चीजें टर्म पकड़ना आप। ये क्या लिखा है, डायनेमिक एसेट एलोकेशन। जैसा मैंने अभी बताया, डायनेमिक एसेट एलोकेशन मतलब बेस्ड ऑन मार्केट सिचुएशन इनको पता है कि किस तरह के मार्केट में हमें हमारे को डालना है, किस तरह के इक्विटी में डालना है या डेप्ट में डालना है पैसा, सो that कि ज्यादा रिटर्न मिले। अच्छा, आप यहाँ पे ये पूछ सकते हो कि Mutual Fund वाले को क्या पड़ा भैया हमारे को ज्यादा रिटर्न निकाल के दे, वो तो कम भी निकाल के दे सकते हैं। हाँ, पैसा तो हमारा है, उनका क्या जा रहा है? सर उनका जा रहा है, उनकी इज्जत चली जाएगी। <laughs> बेसिकली उनको, उनका धंधा खराब हो जाएगा, उनका बिजनेस डाउन हो जाएगा। मान लो अगर उन्होंने धंधा कम निकाल के दिया ना, उनका परफॉर्मेंस Mutual Fund का खराब रहा, तो ऐसे ऐप पे दुनिया भर की जगह सब ट्रांसपेरेंट है, सब दिखता है कौन से Mutual Fund ने कैसा परफॉर्म किया, सब दिख रहा है। तो उनका अगर पता चलेगा लोगों को भैया इसने तो खराब परफॉर्म किया है, तो लोग और पैसा डालेंगे नहीं, और जब लोग और पैसा डालेंगे नहीं तो वो उनका कमीशन खत्म हो जाएगा ना। तो इसीलिए इनकी मजबूरी है कि आपको अच्छा रिटर्न निकाल के दें ताकि लोग और उनमें पैसा डालें। और उनका कमीशन क्या एक्सपेंस रेशियो होता है, अभी बताऊंगा एक्सपेंस रेशियो कितना, कमीशन कितना इसमें जाएगा वो भी बताऊंगा। अच्छा, ये जो मैं आपको बता रहा हूं ना, HDFC Balanced Advantage Fund, इसको मेरी रिकमेंडेशन मत समझिएगा।
ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, इन्होंने मेरे को पैसे नहीं दिए हैं इनका नाम लेने का, बिल्कुल भी नहीं। ये बस इसलिए है कि कुछ दिनों से मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूं, मुझे फंड अच्छा लगा, मैंने भी थोड़ा सा इसमें इन्वेस्ट करा है, तो मैंने सोचा कि आपको भी बता दिया जाए। लेकिन ये मेरे रिकमेंडेशन नहीं है। मैं फिर भी आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी पूरी रिसर्च, अपनी पूरी एनालिसिस जरूर कर लें। मेरी बातों पर या दुनिया में किसी के भी सलाह से कभी इन्वेस्टमेंट मत करना, किसी के भी सलाह से कभी इन्वेस्टमेंट मत करना। मैं रहूं या कोई भी रहे, हमेशा अपनी एनालिसिस कीजिए, अपनी रिसर्च कीजिए, उसके बेस पे पैसा लगाइए, ठीक है। ये मेरा डिस्क्लेमर याद रखिएगा। अच्छा ठीक है, डायनेमिक एसेट एलोकेशन की हमने बात करी, बैलेंस्ड एडवांटेज। एक और चीज में लिखी है ग्रोथ प्लान, डायरेक्ट प्लान। एक होता है रेगुलर प्लान, रेगुलर प्लान में थोड़ा एक्सपेंस रेशियो ज्यादा होता है, मतलब Mutual Fund वाले कमीशन ज्यादा लेते हैं, डायरेक्ट प्लान में कम लेते हैं, तो अपने को ये हो गया। ग्रोथ प्लान जैसा कि नए में से समझ में आ रहा है, इसमें ग्रोथ थोड़ा अच्छा मिलेगा अपने को, ठीक। अच्छा, यहां पर इसने तीन साल का रिटर्न देखो दिखा रखा है, ये तीन साल सेलेक्टेड है और तीन साल में देखो ऊपर की तरफ ही ग्राफ है, है ना। इसका मतलब ये परफॉर्मेंस भी दिख रहा है कि बढ़िया इसने दिखाया है। अच्छा, हम अगर पांच साल सेलेक्ट करें तो ऑल टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं। यहां पर देखो ऑल का भी बटन है, तो हम ऑल ले लेते हैं। ऑल लिया तो ये 2013 से आसपास दिखा रहा है। 2013 से ही देखो इसका परफॉर्मेंस अच्छा ही रहा है, ऊपर की तरफ ही गया है। यहां पर ये नीचे गया है। ये कौन सा टाइम है? ये होगा, ये 2020 वाला टाइम होगा, कोविड वाला। देख लेते हैं, 23 मार्च 2020। हाँ, ये एकदम एग्जैक्टली वही टाइम है जहां से कोविड शुरू हुआ था, वहीं से मार्केट डाउन हुआ था, ये वही टाइम है। तो खैर यहाँ तो दुनिया का हर धंधा नीचे गया था। तो हमको यहाँ पे देखने में ये लग रहा है कि ये अच्छा परफॉर्म किया है 2013 से लेके अब तक 10 सालों में, ठीक है। इसका मतलब इसका सब कुछ ठीक ठाक हिसाब किताब है। अगेन फिर से रिकमेंड कर दे, रिमाइंड कर देता हूँ, ये मेरे रिकमेंडेशन नहीं है, मेरे बोलने से पैसा मत लगाना, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। अपनी एनालिसिस जरूर कीजिएगा। मैं तो सिर्फ इस फंड के बारे में आपको जानकारी दे रहा हूं, आपकी मर्जी, ठीक, एनालिसिस कीजिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं नीचे। कुछ चीजें इसमें मुझे और अच्छी लगी, देखो दिखाता हूं। यहां पे लिखा हुआ है लॉन्च्ड इन जनवरी 2013, तो जनवरी 2013 में ये शुरू हुआ था। यहाँ पे ये भी है कि लॉक इन पीरियड इसमें कुछ नहीं है भैया, कभी भी फंड, कभी भी इस फंड में पूरा पैसा आप निकाल सकते हो, कैलकुलेट बंद कर सकते हो। ये अच्छी चीज़ मेरे को लगी। अच्छा, यहाँ पे एक कैलकुलेटर भी दे रखा है कि इस फंड में कितने परसेंट के हिसाब से देखो कैलकुलेट कर रहा है ये। एक साल का मैं अगर लेता हूँ तो ये तकरीबन 15% ले रहा है। तीन साल का जो टोटल रिटर्न है 26% के हिसाब से दे रहा है, 26% एनुअल, तो 15% के हिसाब से कैलकुलेट करके हम अपने को बताएगा। मैं अगर कैलकुलेट करूं, मान लो पाँच हज़ार रुपया, या पाँच हज़ार रुपया ऑलरेडी सिलेक्टेड है, पाँच हज़ार रुपया मैं पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट करता हूं तो कितना मेरे को रिटर्न मिलेगा लमसम लगभग, ये कोई फिक्स नहीं है, Mutual Fund है भैया फिक्स तो होगा नहीं, आइडिया ले लेते हैं कितना अपने को मिलेगा। अरे भैया ये तो बढ़िया है। देखो पाँच हज़ार रुपये पंद्रह साल के लिए अगर मैं डालता हूँ तो योर इन्वेस्टमेंट यानी कि नौ लाख रुपए मैंने डाल दिए टोटल, और मेरे को मिल कितना रहा है? इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ दस लाख, एक करोड़ दस लाख टोटल मेरे को मिल रहा है, यानी कि एक करोड़ रुपए का तो टोटल गेन है मेरा। एक करोड़ रुपए का टोटल गेन है, मैंने इन्वेस्ट करा सिर्फ नौ लाख रुपए। तो ये इस तरह का फंड है। अच्छा अगेन ये लमसम कैलकुलेटर है, ये कोई फिक्स नहीं है कि इतना ही मिलेगा, इससे दो तीन परसेंट नीचे भी हो सकता है, पाँच परसेंट नीचे भी हो सकता है, पाँच परसेंट दस परसेंट ऊपर भी हो सकता है, ऊपर नीचे सब हो सकता है, लेकिन लगभग बेस्ड ऑन अभी के performance, based on past performance के हिसाब से इसने कैलकुलेट करके अपने को दिया कि अगर इसी तरह का परफॉर्मेंस आगे भी रहता है तो ये निकाल करके ये देगा। ठीक, तो बहुत बढ़िया है भैया। अच्छा एक छोटा सा कैलकुलेशन और कर देता हूँ, अगर आप हज़ार रुपये इसमें डालो तो कितना बनता है। मैं अगर हज़ार रुपये पंद्रह साल के लिए डाला तो हज़ार रुपये पंद्रह साल के लिए डाला तो एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास मेरा इन्वेस्टमेंट है, और इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख बीस लाख रुपए अपने को टोटल गेन मिल रहा है, यानी कि बाईस लाख रुपए का रिटर्न मिल रहा है पंद्रह साल अगर हम करते हैं तो। अच्छा इसी का टर्म अगर हम थोड़ा डबल कर दें तो तीस साल के लिए कर दें तो सर अगर तीस साल के लिए कर देते हैं तो तीन लाख साठ हज़ार के आसपास मेरा इसमें इन्वेस्टमेंट है, ये देखो। और जो गेन है इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ दस करोड़ दस करोड़ है क्या? अरे भैया दस करोड़, एक हज़ार रुपये तीस साल तक डाला तो दस करोड़, दस करोड़ है एक करोड़ है, फिर से गिनते हैं। देखो भैया हम हिंदी मीडियम वाले हैं, हिंदी में गिनेंगे। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ दस करोड़, सिर्फ एक हजार रुपये हर महीने तीस साल तक दिया तो दस करोड़। अरे नौ ही करोड़ हो जाए, आठ ही करोड़ हो जाए, पांच ही करोड़ हो जाए, फिर भी बहुत बढ़िया है। ठीक है, तो ये हिसाब किताब है। अब आगे थोड़ा और बढ़ जाते हैं हम। यहाँ पे एक चीज़ देखो, एसेट अंडर मैनेजमेंट, ये कह रहा है कितना पैसा इस फंड के पास अभी लोगों ने टोटल इनको दे रखा है, पचपन लाख पचपन हजार छह सौ चार करोड़, पचपन हजार छह सौ चार करोड़ इनके पास ऑलरेडी फंड है जो ये मैनेज कर रहे हैं, मतलब बहुत अच्छा फंड है, ये बहुत बड़ा है। अच्छा इसका मुझे बहुत बढ़िया वाला ये पार्ट लगा कि एक्सपेंस रेशियो यानी कि जो Mutual Fund वाली कमीशन, Mutual Fund वाली कमीशन, ये जो कंपनी हमारे से कमीशन लेगी वो सिर्फ 0.86% है, जो कि कम है। जनरली एक से दो परसेंट के बीच होता है तो ज़्यादा हो जाता है, 0.86% ये अच्छा है, और इंक्लूसिव जीएसटी इतना ही लगने वाला है। और अच्छी बात यह है कि एचडीएफसी का फंड है तो एचडीएफसी एक बड़ा ब्रांड है, थोड़ा ट्रस्टेड ब्रांड है, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो आपको भी बता देता हूँ। कोई अल्लू जल्लू होता तो मैं नाम भी नहीं लेता। ठीक है, और थोड़ा आपको बता देता हूँ, एक परसेंट लगेगा एग्जिट लोड अगर आप, सॉरी एक परसेंट लगेगा exit load if units are redeemed switched out within a year. एक साल के अंदर जब आपको फंड में पैसा लगा रहे हो, जिस दिन से, जिस दिन से आपको ये फंड अलॉट हो गया उस दिन से एक साल के अंदर अगर निकालोगे तो एक परसेंट आपको एग्जिट लोड भी लगता है। लेकिन इसका कोई मतलब है नहीं, क्योंकि अगर किसी Mutual Fund में पैसा लगा रहे हो, एक साल के लिए लगा रहे हो, तो मैं कह रहा हूं उससे अच्छा एफडी में डाल दो या डेप्ट फंड में डाल दो, वो बढ़िया है। ऐसे किसी फंड में एक साल के लगाने का कोई मतलब ही नहीं है सर, कोई मतलब ही नहीं है। लॉन्ग टर्म होता है कम से कम पाँच साल, पाँच साल से ऊपर। तो एक साल से ऊपर आप, अ, Invest करते हो, एक साल से ऊपर के लिए करते हो, तो वैसे भी एग्जिट लोड नहीं लगने वाला है। ठीक है, नीचे आते हैं टैक्स के बारे में। लोग का सवाल होता है ना सर कितना टैक्स लगेगा। सर टैक्स अगर एक साल के अंदर निकालोगे तो एग्जिट लोड लगेगा प्लस पंद्रह परसेंट ऑन गेन्स, मतलब जितना प्रॉफिट आपने कमाया, एक लाख अगर लगा रखा है और एक लाख का एक लाख दस हजार हो गया तो उस दस हजार पर पंद्रह परसेंट लगेगा अगर एक साल के अंदर निकाल रहे हो तो। लेकिन एक साल के बाद अगर निकाल रहे हो विड्रॉल आफ्टर ईयर तो सिर्फ दस परसेंट लगेगा। पहले पंद्रह लग रहा था, अब दस परसेंट लगेगा गेन्स पर, जितना एक्स्ट्रा कमाया। अच्छा मजे की बात देखो, यहाँ पे एक चीज लिख, लिख रहा है, एक ही लाख रुपए का अगर आपका गेन है एक फाइनेंशियल ओवर में तो कुछ नहीं लगना। अभी मैंने एग्जांपल लिया ना कि दस हजार रुपए गेन है तो उस पर एक्चुअली वो एग्जांपल था, लेकिन एक्चुअली में एक लाख तक का अगर गेन है तो टैक्स नहीं लगेगा। एक लाख से ऊपर का गेन है तब टैक्स लगेगा दस परसेंट, वो भी एक साल के बाद। ठीक, एक साल के बाद अगर विड्रॉ करते हो तो। अब आ जाओ निच रिच और रिच आ जाओ, ये देखो वेरी हाई रिस्क लिखा वो लिखा हुआ रहता है, ये सब में लिखा रहता है क्योंकि Mutual Fund जहां स्टॉक मार्केट की बात है तो वेरी हाई रिस्क ही लिखा रहेगा सब में। ठीक है, अब आ जाओ फंड मैनेजर का नाम लिखा है प्रशांत जैन, इनका कभी नाम सुना है मैंने। अब किस किस कंपनियों में यहाँ पर Invest करा करा हुआ है इस फंड में, सब देखो लिख रखा है, I C I C S B X, Coal India, H D F C, others. Show all कर दो तो आपको सारे दिख जाएंगे कहाँ कहाँ इन्होंने लगा रखे हैं। तो अच्छी कंपनीज हैं। ठीक है, तो ये नीचे करके आप सारा देख सकते हो कहाँ कहाँ आपका पैसा जाएगा, कितने कितने परसेंटेज के हिसाब से। ठीक है, अच्छा एक चीज़ और देखो, ये एक सिमिलर फंड है H D F C small cap, बयालीस परसेंट का रिटर्न, ये तीन साल के आसपास का दिखा रहा होगा। अभी तीन साल में हमने जो जिस फंड को हमने खोल रखा है वो कितना है, छब्बीस परसेंट, ये बयालीस परसेंट। लेकिन एक और चीज़ देखो ना, स्मॉल कैप, स्मॉल कैप का मतलब क्या है, छोटी कंपनियों में, तुच्छी कंपनियों में। सर तुच्छी कंपनियों में अगेन high return हो सकता है, लेकिन साथ में हाई रिस्क भी है। तो मैं तो कभी नहीं कहता स्मॉल कैप में आपको खेलना तब है जब थोड़ा कलेजा है, जब पैसा डूबने का डर ना होना आपका, चला जाए तो चला जाए उतना पैसा। मान लो दस लाख रुपए फालतू पड़ा है आपके पास, दस लाख रुपए डूब गए तो कोई दर्द नहीं है, तब जाना है स्मॉल कैप में। वो दस लाख का पचास लाख भी हो सकता है, वो दस लाख का एक करोड़ भी हो सकता है, लेकिन दस लाख का वो जीरो भी हो सकता है।
जीरो होने के चांसेस बहुत कम हैं, बहुत कम हैं, लेकिन स्मॉल कैप थोड़ा रिस्की होता है तो मैं अवॉइड करता हूँ यार। स्मॉल कैप जिधर दिखे ना उसमें नहीं। मिड कैप ठीक है, या लार्ज कैप में थोड़ा सेफर साइड, रिस्क कम होता है। लार्ज कैप मतलब लार्ज कैपिटल, बहुत बड़ी वाली कंपनी, टाटा, रिलायंस, एचडीएफसी, ये सब कंपनियां, ठीक, समझ आया। अब नीचे हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। बस ये अब इन्वेस्ट बटन आ गया, आप इस इन्वेस्ट बटन पर क्लिक करके अपना काम धाम शुरू कर सकते हो भैया, काम धंधा। तो ये था पूरा fund HDFC balanced dynamic asset allocation, मुझे अच्छा लगा, ठीक। अब मैंने बंद कर दिया इसको। सो आई होप थोड़ा फायदा आपको मिला होगा, थोड़ी क्लैरिटी आपको मिली होगी। मैं एक चीज सोच रहा हूं, Mutual Fund में बड़ा कंफ्यूजन होता है लोगों को। एक पूरा एक सेशन किया जाए Mutual Fund के आगे पीछे ऊपर नीचे आए बाएं दाएं सब लेकर के, लेकिन बड़ा लंबा होगा वो, ढाई से तीन घंटे के आसपास चला जाएगा वो। लेकिन उसमें ए बी सी डी से लेकर के ए से लेकर जेड तक सब कुछ बता दूंगा, किस किस टाइप के Mutual Fund होते हैं, किस तरह के Mutual Fund अच्छा है बुरा है नहीं है, क्या प्रॉस कॉन सब। लेकिन ढाई तीन घंटे का सेशन होगा। तैयार हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि वो सेशन अगर आपको चाहिए, पूरा तीन घंटे का सेशन कंप्लीट Mutual Fund, तो मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, हम उसका भी प्लान कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको भी इन्वेस्टमेंट शुरू करना है तो Angel One काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप Download करके वहां पर इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। सौ रुपये से इन्वेस्टमेंट शुरू हो जाता है Mutual Fund में, तो सौ रुपये पाँच सौ रुपये उसके ऊपर आपकी मर्जी। बट अगेन एक बार फिर से डिस्क्लेमर आपको दे दूं, ये जो हमने एचडीएफसी का एडवांस फंड बताया ये मेरे रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा मत कीजिएगा कि सागर सर ने दिखाया है तो हम Invest कर देते हैं, सागर सर ने बोला है अच्छा ही होगा, बिल्कुल भी नहीं सर। मैं तो एक अदना सा आदमी हूँ, कोई सेबी रजिस्टर्ड भी नहीं हूँ। कोई सेबी रजिस्टर्ड वाला भी आपको बोले ना इस फंड अच्छा है पैसा लगा दो, नहीं लगाना, नहीं लगाना, जब तक आपकी एनालिसिस ना कहे कि हाँ सही कह रहा बंदा, सही है, मेरा मतलब चाहे चेक कर लिया तब पैसा लगाना, ठीक है। अगर मज़ा आया, अच्छा लगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि मज़ा आ गया। जल्दी बताओ, पढ़ रहा हूँ कमेंट।